दोस्तों, negativethought हमें क्यों आते हैं? बारहा हम देखते हैं कि जब हम कोई काम करने जाते हैं तो उसके बारे में कुछ negative thoughts हमें परेशान करने लगते हैं। मान लीजिए हम फ्लाइट पकड़ने जा रहे हैं तो मन में होता है कि कहीं कुछ मुश्किल तो नहीं होने वाली है। हम अपनी गाड़ी से जा रहे हैं तो एक्सीडेंट का डर सताता है, या हम ट्रेन से जाते हैं तो भी ऐसे लगता है कि भाई दुनिया भर में पता नहीं कहाँ कहाँ से ट्रेनें डिरेल होती हैं, कहीं ऐसा ना हो। तो इसकी वजह क्या है? एक्चुअली जो मनोवैज्ञानिक हैं, जो साइंटिस्ट हैं, वो हमें बताते हैं कि करीब एक दिन में 60 से 70 हजार विचार हमारे मन में आते हैं और उसमें से भी लगभग 70% जो हैं वो निगेटिव होते हैं। अब सवाल ये उठता है कि इतने सारे negativethoughts आते क्यों हैं? अगर इसकी वैज्ञानिक व्याख्या की जाए तो हमें पता चलता है कि एवोल्यूशन में जो मानवता ने इतना विकास किया है वो बहुत सारी निगेटिव परिस्थितियों को पछाड़ते हुए आज मनुष्य यहाँ तक पहुँचा है। तो तय है कि जैसे हम सिस्टम से, जैसी सिचुएशन से गुजरते हैं, उसका एक ब्लूप्रिंट तो हमारे माइंड में होता ही है। तो हमारे डीएनए में कहीं ना कहीं ये negativity जरूर रहती है और एग्रीवेट तब और हो जाती है जब हम आज के माहौल को देखते हैं, जब हम देखते हैं कि मीडिया, हम देखते हैं कि अखबार, जिसे भी देखिए वहाँ केवल निगेटिव न्यूज़ ही दिखाई देती है, क्योंकि उनका तो सोचना है कि positive news is no news. और उसकी वजह यह है कि निगेटिव चीज़ें लोगों को चौंकाती हैं, ध्यान आकर्षित करती हैं और इसीलिए उनको टीआरपी मिलती है। ये तो है उनकी मजबूरी, लेकिन उनकी इस मजबूरी से हमारी मुश्किल बढ़ जाती है। तो दोस्तों, कैसे निपटें इससे? सबसे पहला फार्मूला तो ये है, जो पहला सूत्र है वो ये कि इसे हम पॉजिटिवली लें, इसे हम स्वीकार कर लें, हम मान लें कि negativethought आना कोई गलत बात नहीं है, ये कोई एबनॉर्मल चीज़ नहीं है। हम मनुष्य, हम जीवन में ऐसे हैं कि negativethought निश्चित रूप से हमें आएंगे। अब इससे निपटा कैसे जाए? तो दोस्तों, जब हम इसे स्वीकार कर लेते हैं कि भाई आएंगे, तो हमें तय है कि हम इससे बहुत कुछ आराम महसूस करने लगते हैं। हम ऐसे ही मान लेते हैं कि जैसे भाई दिन के बाद रात आती है, सुबह के बाद शाम आती है, सुख के बाद दुख आता है, या अगर हम कुछ पैसे कमा रहे हैं तो कुछ नुकसान भी कभी हो सकता है। जब ये सीक्वेंस बन जाता है तो हमें उतनी मुश्किल नहीं होती। पर दोस्तों, होता ये है कि कभी-कभी ये पैनिक की तरह हमारे दिमाग में आता है और हमें बहुत मुश्किल में डाल देता है। लगातार कोशिश करने के बावजूद भी ये हटते नहीं हैं ये निगेटिव विचार। तो हम करें क्या? इसके लिए एक अच्छा सा सूत्र है, ला आफ एवरेज का इस्तेमाल करना। ये ला आफ एवरेज क्या है? जैसे हम मान लीजिए कि हम फ्लाइट पकड़ने जा रहे हैं तो हम ये सोच सकते हैं कि भाई आ, जो हम फ्लाइट पकड़ने जा रहे हैं, इससे पहले भी बहुत सारी फ्लाइट गई होंगी, उससे पहले भी बहुत सारी गई होंगी, और इसी समय आकाश में हजारों फ्लाइट्स पूरी दुनिया में ट्रेवल कर रही होंगी। पर क्या हमें कोई निगेटिव खबर मिली है क्या? नहीं ना। हजारों फ्लाइट उड़ती हैं तो कहीं एक खबर मिलती है, तो हम इतना परेशान क्यों होते हैं? बल्कि आंकड़े तो ये कहते हैं कि 11.2 मिलियन फ्लाइट्स उड़ती हैं तो उसमें से कहीं एक को मुश्किल पेश आती है या वो क्रैश होती है। और अगर 11 मिलियन लोग सफ़र करते हैं तो उसमें से कोई एक कहीं मृत्यु को प्राप्त होता है। इससे ज़्यादा तो दोस्तों टाइफाइड से, हार्ट अटैक से, मलेरिया से और भी दुनिया भर के हाई ब्लड प्रेशर से, दुनिया भर की चीज़ों से, डायबिटीज़ से लोगों की डेथ होती है। तो फिर इस बात से हम क्यों मुश्किल में पड़ जाते हैं? तो ये है ला ऑफ एवरेज का इस्तेमाल करना।